Dosto Aaj ki es video में हम इस mini openwell pandubbi submersible motor की कंप्लीट फिटिंग आपको दिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यह डबल बेयरिंग वाली ओपन वेल की मोटर है जिसको हम we seven की मोटर भी बोलते हैं। तो कंप्लीट दिखाएंगे कैसे फिटिंग, कैसे एम्पलर टेस्टिंग, सब कुछ कंप्लीट करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले चलिए हम हाउसिंग में बूस्ट बिठा लेते हैं यहाँ पे मेटल का। और यहाँ पे बूस्ट बिठाने के बाद उसके ऊपर हम एस एस बॉल यानी कि छर्रा पास कर लेते हैं। यदि आप छर्रा आपको परचेस करना तो दिए गए नंबर पे मुझे कॉल कर सकते हो। और उसके बाद डबल कॉलर में भी हम बूस्ट को बिठा सक बिठा लेना और फिर इसमें भी एस एस बॉल को पास कर लेना। बिना एस एस बॉल पास किए हुए मोटर कभी भी फ्री नहीं हो सकती। और उसके बाद यहाँ पे मोनोसेट का काउंटर जो है इस प्रेस पे ही हमें बिठा देना। यदि प्रेस नहीं है तो हथौड़ा और लट्ठा से भी फाइबर का उसमें से भी बिठा सकते हैं। और चलिए अब लेते हैं मोटर को फिटिंग में। तो सबसे पहले वायर जो है आपको देख लेना अच्छे से, वायर जो है इधर उधर नहीं रहना चाहिए ना, नहीं तो आप हाउसिंग बिठाते समय यदि वायर टच हो गया या तो छिल गया तो बॉडी भी शॉर्ट हो जाएगी और मोटर तो आपकी चलेगी ही नहीं। इसके लिए हमें अच्छे से वायर जो है अंदर की तरफ कर देना है, एक भी टर्न एक भी तार जो है बॉडी के बीच में नहीं आना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे हमें सिंगल कॉलर लगाते हैं। सबसे पहले आप पाँच एच पी की थ्री फेस मोटर है, ठीक है, मोनोसेट की बेरिंग आती है इसमें, डबल बेरिंग। और फिर हथौड़ा लगा के इसको हाउसिंग को हमें बिठा देना है। और फिर चलिए अब हम इस रोटर में, एल्यूमिनियम के रोटर में अब हम लगाते हैं बेरिंग। तो यहाँ पे बहुत सबसे पहले लॉक टाइट लगा देना है बेरिंग में। बहुत से लोग दोस्तों बेरिंग लॉक भी लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ लॉक टाइट लगा के बेरिंग को अच्छे से चिपका दिया जाता है रोटर के ऊपर, और फिर कोई दिक्कत नहीं आती, बेरिंग को निकल निकल नहीं पाएगा क्योंकि लॉक टाइट अच्छे से पकड़ लेता है बेरिंग को। और पीछे की साइड भी हमें बेरिंग लगा देना। पीछे की साइड दोस्तों हम लगाते हैं यहाँ पे कार सॉरी टेफ्लॉन बेरिंग लगाते हैं, क्योंकि पीछे हमें ज़्यादा बेरिंग की ज़रूरत नहीं होती। या बेरिंग क्या करता है कि रोटर को पीछे जाने से रोकता है, केवल टच होके काउंटर में फिर आगे की ओर आ जाता है। यानी कि बेरिंग जो है आगे की हमारी मेन कार काम करती है, मेन वर्क करती है। जबकि भी अभी आपने कभी देखा होगा तो बेरिंग जाएगा तो आगे वाला ही जाएगा, पीछे वाला बेरिंग कभी ख़राब होकर वापस नहीं आएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे ऑयल लगा देना स्टार्ट रोटर में, और फिर बॉडी के अंदर डाल देना रोटर को। अब चलिए डबल कॉलर में बात करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लगाते हैं ऑयल सील। जैसे दोस्तों या ऑयल सील हमें जो है रोटर के रास्ते से रेती, कचरा, मिट्टी ऐसा जाने से अंदर रोकता है बूशिंग में, नहीं तो क्या बूशिंग ख़राब कर देता है। फिर आगे साइड ऑयल लगा के और डबल कॉलर यहाँ पे हम बिठाते हैं बॉडी में, लट्ठा और थोड़ा हैमर से लगा के आप बिठा दे देना है आपको।
और दोस्तों फिर यहाँ पे देखना है जो प्ले होती है वह एक दो एम एम ही होनी चाहिए, दो ढाई एम एम चलता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। यानी कि प्ले यदि ज़्यादा हम रखेंगे तो मोटर का एम्पियर भी बढ़ेगा, फ्लो घटेगा और बेरिंग बुशिंग भी जल्दी ख़राब कर सकता है। इसलिए प्ले जो है डेढ़ से दो दो एम एम ढाई एम एम तक मिनिमम चलता है। उसके बाद यहाँ पे स्टड लगा के चारों अच्छे से टाइट कर देना है और फिर केबल में यहाँ पे रबड़ की डट्टी और प्लास्टिक के केबल फ्लांच को लगा के यहाँ पे स्क्रू से टाइट कर देना है। स्क्रू से अच्छे से स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देना। उसके बाद चलिए अब लगाते हैं यहाँ पे एम्पिलर। ये दोस्तों पाँच एच पी का एम्पिलर है और फिर एम्पिलर की साइज़ हमें चेक करनी होती ताकि जो है केसिंग के सेंटर में ही घूमना चाहिए एम्पिलर को। यदि वैसा डालना है तो वैसा डाल दीजिए, कट मारना है तो कट लगा दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आगे का दस आनी वाइसर और दस आनी बोल्ट लगा के अच्छे से एम्पिलर को टाइट कर देना है। टाइट होने के बाद यहाँ पे जो है केसिंग लगाना है। यहाँ देख देख सकते हैं एम्पिलर जो है फुल टाइट हो चुका है हमारा। उसके बाद यहाँ पे लगाते हैं केसिंग और फिर देखते हैं मोटर जो है, मोटर का सेंटर कैसा आ रहा है, कैसे फिटिंग हुई है। हाँ, थोड़ा लगा के अच्छे से बिठा देना है और चारों बोल्ट जो है यहाँ पे केसिंग के अच्छे से टाइट कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रोटर जो है एम्पिलर केसिंग के बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में ही रहना चाहिए, तभी जो है अच्छा फ्लो भी आएगा और एम्पियर भी बरोबर मोटर लेगी। उसके बाद यहाँ पे चलिए केबल सॉरी फ्लांच लगा देते हैं और फिर फ्लांच को टाइट कर देते हैं।